टू वील ड्राइव ट्रैक्टर में पॉवर सिर्फ पिछले दो पईयों में होती हैं जिसके कारण उबर खाबर रास्तों में या फिर ज्यादा लोड पर ट्रैक्टर स्लिप मारता है और आगे से उठ भी जाता है जिससे ड्राइवर की जान को भी खत्रा होता है मगर फोर वील ड्राइव ट्रैक्टर में अगर पीछे के टायर खड़े में फस जाते हैं तो आगे के टायरों में पॉवर होने की बज़ा से पूरा जोर लगाता है जिससे ट्रैक्टर आराम से निकल जाता है और इसका कारण है कि फोर वील ड्राइव ट्रैक्टर में पॉवर चारों पईयों में बराबर जाती है जिससे ट्रैक्टर की जमीन पर ज्यादा पकड़ होती है और ट्रैक्टर की लोड खीचने की ताकत 15 से 20 प्रतिशत बढ़ जाती है और इंजिन से मिलने वाली पावर का हम पूरा इस्तेमाल कर पाते हैं कोई भी 60 होस पावर का टू वील ड्राइब ट्रैक्टर जो इंप्लिमेंट चलाता है फार्म ट्रैक का 50 होस पावर का फोर बाई फोर ट्रैक्टर उससे बड़ा इंप्लिमेंट बड़ी आसानी से चला सकता है अगर दोनों का एक घंटे का खेत में काम देखें तो 60 होस पावर के टू वील ड्राइब ने किया 3.51 एकड़ और फार्म ट्रैक्टर पचास फोर बाई फोर ने किया 4.258 एकड़ जो के लगभग 10 से 15 प्रतिशत ज्यादा काम है और अगर तेल की खपत को देखें तो 60 होस पावर के टू वील ड्राइब ने लिया एक एकड़ में 1.75 लीटर और फोर बाई फोर ने लिया एक एकड़ में 1.5 लीटर अगर एक साल या एक हजार घंटे का काम देखें तो 60-50 फोर बाई फोर लगभग 20 प्रतिशत ज्यादा काम कर रहा है और 15 प्रतिशत तेल की बचत है जो कुल मिला कर एक साल में 65 हजार रुपे की तेल की ही बचत है आगे वाले पैयों में पावर होने के कारण ये ट्रैक्टर स्टिरिंग से ही टू वील ड्राइव के मुकाबले ज्यादा असानी से कम जगे में मोड काट लेता है जबकि टू विल ड्राई में वही मोड ब्रेक लगा के लिया जाता है वरना मोड और बड़ा भी हो जाता है वैसे तो मैंने गन्नी की ट्रॉली निकाली थी जो खेत में फस जाती थी वो अब यहीं गाम की तींचा ट्रेक्टर बुलाने पड़ते थे अब यह अकेला ही निकलता है मुझे बहुत फायदा हुआ इसका बहुत अच्छा मुड़ता है बड़े अराम से मुड़ता है और जौन भी एक ट्रेक्टर वो भी इत्रेक्टर है और 4x4 इसका बहुत फायदा है तेल ज्यादा नहीं खाता चलाने में भी बड़िया है जैसे गाड़ी चलती है वैसे ही चलता है यह 50 हर्स पावर का ट्रेक्टर है जो मार्किट में है उससे एक लाग रुपे कम है प्रतेक एकड़ पर 2 लिटर तेल की बचट है रोज 15 एकड़ में काम कर रहा हूँ यह 15 दूनी 30 लिटर की बचट है यह 60-50 आने के बाद पैसे की बचट हो रही है और हम हर तरफ से हैपी है इससे काम करने से खेट एक लेवल पर रहता है यह गाड़ी लेने के बाद अभी नुक्सान हुआ है लोग मर भी गए हैं और मैंने अभी तक 300 एकड़ में काम किया है अभी और 200 एकड़ काम करने का टार्गेट है इसी की बज़े से हमारा प्रॉफिट है इस सीजन में मेरा अमाउंट मेरे को आ गया और क्या चाहिए इसको यह निवालों कि मेरे करता है और पूरे ट्रिणर लगा के जितने हम लगा सकते हैं पायदा यही है फोर विल का यह स्लिपनी मारता जो इसका फ्रंट एक्सल है बहुत हैवी है उठता नहीं है दूसरे ट्रेक्टर उठ आते हैं हमें आगे वेट रखना पड़ता है या दो-चार बंदे या मिट् किसान के बसकी बात नहीं दूसरे 50 होर्स पर वाले ट्रेक्टरों के मुकाबले इसका चार वील का जो रेट है तूसरों के टू वील के बरावर है कंपनी का हम थैंक्यू करना चाहेंगे कि किसानों के लिए तना बड़ी आ बनागे तर इसका बेनिफिट बहुत ज्यादा है मुझे पहली बात मेरा 404 के ट्रेक्टर है जो यहां किसी और के पास नहीं है मार्केट में बाकी ट्रेक्टर भी आ रहे हैं है जैसे कि जॉन्डिय ट्रेक्टर है जब इंजन की आर्पीम कम होती है तो मोड़ने में दिक्कत हुट जब हम कटाई करते हैं तो वो कहीं-कहीं फस्ता है यह बिल्कुल नि फस्ता इसकी आर्पीम चाहिए पाच पर हो या साथ पर यह बड़े अराम से मोड़ काटता है पहले मोड़ मुझे ब्रेक मारनी पड़ती थी यह लिफ्ट उठानी पड़ती थी इससे मेरा लिफ्ट और फंप घिसता था ब्रेक लेजर भी घिस बाकी रही कीमत की बाद दूसरे ट्रेक्टरन प्रेदारी सॉर्फ पावर जॉंडियर जो में मिल रहा है वो फॉर्म ट्रेक से एक लाग रुपे महंगा है यह 8 फीट का पैड़र है जो हमारे आदमी ने इसके लिए सजिस्ट किया फॉर्म ट्रेक साथ पचास से मोड अच् से खेट में जाना है तो इस ट्रेक्टर का रोटा पाटलर पीछे उपर लगा कर वाई रोड अराम से जा सकते हैं इसमें कोई प्रॉब्लम नहीं होती है जो टू विल ड्राइब ट्रेक्टर है इसको टाइम भी ज्यादा लगता है और पकी डिमीन के स्लिप भी मारता है यह साथ ट्रेक्टर उतारो और हमारा ट्रेक्टर लगाओ और देखो कि ट्रॉली कैसे बागती है फिर वह अकेले ही खींच के ले जाता है फिर लोग बड़े खुश होते हैं और कहते हैं कि हम भी ऐसा ही लेंगे